नमस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहें न्यूस क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की दुनिया की खबरें किस तरह से हम तक पहुचती हैं हमारी राजनीती को प्रभावित करती हैं इसकी ताजा मिसाल है जर्मनी में हुई G7 की बैठक G7 दुनिया भर के शक्तिशाली और द्योगिक देशों या यू कहिए कोलोनियल पावर का एक अनौपचारिक समू है इसमें कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, युनाइटेड किंग्डम और अमरीका शामिल हैं यूरोपीन यूनियन के प्रतिज़ी भी इसमें शि सिनिगल और दक्षन अफ्रीका को पार्टनर देशों के तौर पर इसमें बुलाया गया था और यूक्रेन के राष्टपती जेलेंस्की ने भी वीडियो के जरिये इससे अब संबोधित किया जी सेवन देश दुनिया के 10 फीसिदी आबादी 31 फीसिदी ग्लोबल जीडिपी और 21 फीसिदी ग्लोबल कार्बन डायकसाइड छोड़ते हैं चीन और भारत दुनिया के सबसे आबादी वाले देश हैं और वे जी सेवन से बाहर हैं जी सेवन ग्लोबल ट्रेड में भी बहुत एहम भूमी का अदा करता है अब आईए देखते हैं कि प्रधान मंत्री नरेन मोदी यहाँ पर पार्टनर देश के तौर पर गए थे शिरकत की थी उन्होंने लेकिन मज़ेदार बात है कि जो पूरा प्रचार तंत्र सक्री हुआ जिस तरह की खबरे भारत में आई उससे देखकर बहुत से लोगों को ऐसा लगा कि भारत जो में बैठक है जी सेवन की उसमें शिरकत कर रहा था जबकि मुख्य बैठक से भारत का कोई वास्ता नहीं था दूर दूर तक लेकिन प्रचार तंत्र तो प्रचार तंत्र है स्व लोग मोदी जी के विरोध में भी जूटे थे सडकों पर उत्रे थे वह हम तक आप तक नहीं पहुचे दोनों ही फोटोज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं और मुख्य बैठक होने के बाद जो इवेंट है उसमें मोदी जी जो बोले उसने जो कॉंट्रास्ट पैदा किया व अब आप देखें जो ख़बर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है इसने जिस तरह की एक विडंबना भारत में खड़ा की वह अपने आप में अनूठी है वहाँ पर फ्री स्पीच ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों विचारों की आजादी की हिमायती मोदी जी ने बताया कि भारत है और भारत ने बकायदा जी सेवन देशों के साथ साथ जो अन्य चार देश गए थे उनके साथ मिलकर रिजिलियन डिमोक्रीसी स्टेट्मेंट टूथाउजन ट्वेंटी टू पर हस्ताक्षर किया अब देखिए आईरनी जो खबर आपको दिखाई दे रही है इसमे कि जो जुबेर हैं उनको जिस तरह से दिल्ली पुलिस ने गिरफतार किया पूरे मामले को घेरा यह दोनों एक कॉंट्रास्ट है इंटरनाशनल खबर का देश की हकीकत के साथ और दूसरी खबर जिस पर हम चर्चा करेंगे संक्षेप में वह नैटो से जुड़ी हुई है नैटो के बैठक चल रही है जिसमें उसने ये बताया है कि वह अपनी सैने शक्ती का विस्तार करेगा एक ग्लोबल पावर के तौर पर इमर्ज करने की तरफ बढ़ रहा है नैटो जिसकी स्थापना हुई थी 1949 में महज 12 देशों के साथ और इस समय 30 देश उसमें शामिल हो चुके हैं कुछ लाइन में लगे हुए हैं नैटो यानि नौर्थ एट्लांटिक ट्रीटी और्गनाइजेशन और इसका पूरा का पूरा विस्तार है जिस तरह से यूक्रेन में इसकी पूरी भूमी का रही है इस पर हम चर्चा करेंगे आए चलते हैं बात करते हैं प्रब G7 का समिट हुआ उसमें जिस तरह से रूस पर सैंक्शन की बात हुई तेल पर बातचीत हुई उसका क्या असर आपको लगता है दुनिया में दिखाई देगा क्योंकि G7 जिस तरह का इंफॉर्मल फोरम है इंडस्ट्रियल का उसका यह कदम है यह काफी एहम दिखाई दे र पावर्स उनकी गोश्टी है तो साफ होना चाहिए G7 का मतलब क्या है वो कहते हैं हम सबसे आर्थिक रूप से सक्ष्टिशाली देश है तो उस पर चीन शामिल नहीं है इस वाक्त रूस भी शामिल नहीं है और बड़े एकॉनमिस के अंदर अगर हिंदोस्तान की भी गिंती करें हम भी शामिल नहीं है तो यह देखते हुए इस एक्स कलोनियल पावर्स में मैं जपान को भी शामिल करता हूं तो यह G7 जो है कलब ऑफ दे रिच कह सकते हैं अमीर देशों की कलब है और जो डिसाइड करना चाहते हैं दुनिया के बारे में क्या होगा नहीं होगा हम आ एक डिसीशन था कि को लें के कि एंदी ट्रांसिशिन करना है क्लाइमिट चेंज को देखते हुए पर उन्होंने जोड़ जो दिया है वो इस पर है कि वो कोईला फिर इस्तंबाल करने वाले हैं क्योंकि तैल की संकट इसक्ट है गैस की संकट है खासतों से रूस के साथ जिनका जो यूक्रेन को लेके जो विवाद जंग कह सकते हैं चल रहा है उसमें रूस और का ऑईल रूस का गैस अगर एनरजी से निकल जाता है तो उनको फिर कोईला पर जाना पड़ेगा ये यूरपियन यूनिन को लग रहा है इसलि अपने कहते छोटा रास्ता उन्होंने निकाल लिया कि क्लाइमेट चेंज की जो कमिट्पिंट्स यूरपियन यूनियन की थी अमरीका तो खर है ही नहीं उसमें वो भी वो शायद लागुद नहीं कर पाएंगे तो यूक्रेन के जंग में उन्होंने दो चीज गई एक तो कि हम यूक्रेन को पैसा देंगे उनकी जंग चलाने के लिए तो यूक्रेन के जंग जानी रहे नेटो के तरफ सभी बयान आये अब एक जितना चाहिए उनको और पैसा हम देंगे उनकी खती शती की भरपाई हम करेंगे अब लड़ते रहें रूस के साथ ताकि रश्या को हम कब्जोर कर पाए यह जो उनकी समझ है पूरी रणनीती है वो इस पर साफ दिखाई पड़ता है दूसरी बात उन्हें ने कहा फिर जबने बहुत दिन से जिकर कर रहे हैं कि सैंक्शन की जो राजदीत है उनकी जो उन्होंने पैसे पर उनकी फाइनांस पे सैंक्शन लगाया स्विफ्ट सिस्टम से निकाल दिया उनकी जितने पैसे उनके यूरोपेन यूनियन की बैंक्स में उनाइट किंडम के पास या अमरिकान बैंक्स में उसको जब्त कर लिया यह सब करने के बाद तेल पर सैंक्शन दूसरे चीजों पर सैंक् की दाम काफी बढ़ गई है पहले जब जब शुरू होने के पहले अगर साथ पैसाइट सतर डॉलर था ब्रेड क्रूट की एक बैरल की कीबत इस वक्त एक सो बीस की लगबंगी करीब दुगुना हो चुका है गैस तो तिगुना चौगुना हो चुका है यूरोपियन यूनिय को यह कहना पड़ रहा है नहीं हम गैस लेंगे पर हम जो है दाम इसका आपको यूरो में देंगे रूबल में नहीं देंगे रूस इसके साथ साथ धिरे-धिरे कम करना शुरू किया है तो जितना पैसा बिलेगा उत्ता देगा और दाम जो है उसका बढ़ेगा तो इस पे क तेल का सैंक्शन्स में एक अनोखी बात इन्होंने कहना शुन की कि हम निधारित करेंगे मैक्सिमम प्राइस इसका क्या होगा देखिए जब खरिदार होता है बेशने वाला होता है दोनों की सहबती से दाम तै होती है अगर आप खरिदना चाहते हो एक दाम में मैं आपको उस दबस्टी नहीं तो एक तरफ से क्या कहें गें डंडा डकाईती जो भी कहना चाहेंगे जब खरिदेवी तो यह तो अन्तराष्ट्रस तरफ ऑख इसमें ट्रेंड नहीं यह पोतागा हम बताएंगे इसका दर क्या होगा हो सकता है एक जमाना था आप कह सकते थे वो जमाना ही ओपेक का वाक्त पर पचास साल पहले ही खतब हो गया था तो आज इसको फिर आके रूस को कहना कि हम आपको बदाएंगे किस दाम पर हम खरीदेंगे आपको उसी दाम पर बेशना पड़ेगा यह तो चलने वाला नहीं है और तीसरी बात कहा कि हम गोल्ड जो है उसको हम एक वास्तों से जो रूस एक्सपोर्ट करता है तेल, गैस, कोईला तो यह जो चीज है यह लगता है सैंक्शन की उपर जो इनने जी सेवन की डिसिशन हुए है वो अजीव और गरीब है जो एकॉनमिक फाइनांशल आनलिस्ट कह रहे हैं उसको उनका यह कहना यह तो दिखावे के लिए हो सकता और इसमें कोई असलियत तो है ही नहीं रूस क्यों अपना गोल बेचेगा इस वाक्त जब उस ज्यादा पैसा उसको पहले से मिली रहा है तो यह सब देखते हुए यह लगता है कि जी सेवन में इसमें कोई दिशा नहीं है सिर्फ अवाज करे जा रहे हैं कि दंकी से अगर रूस डर के छोड़ दे इनकी बात मान ले लगता नहीं होने वाला है और इसमें यूरोपियन यूनियन की चीचा लेदर ज्यादा होने वाला है तो यूरोपियन यूनियन एनरजी की तौर पे रूस पे बहुत ज्यादा डिपेंडनेंट है गैस, ओएल, घेरने की कोशिश कर रहे थे उसी कड़ी में एक आगे कदम बढ़ाया जी सेवन ने इसी संदर में दूसरा जो सवाल हमारे सामने उठता है कि भारत ने भी जब जी सेवन की मीटिंग खतम हुई उसके बात कि जो इन्वाइटी थे पांच देशों को इन्वाइट किया था उसमें भारत भी शामिल था प्रधान मंत्री नरेंद मोदी भी वहां पहुचे सोमवार को और उन्होंने क्लाइमेट चेंज एनरजी और बाकी चीजों पर जो एक सेशन था उसमें बात की यहां पर मैं जो आप से जानना चाहूंगी कि एक तरफ भारत भारत के प्रधान मं पर में भी उन्होंने कम से कम जो अभी अमरीका और वेस्टन दुनिया का स्टैंड है उसमें वहां पर उस खेमे के साथ वह एलाइन नहीं दिखाई देते तो जो हमारी दिशा है अंतराश्टी इस तर पर वह क्या दिखाई दे रही है समय देखिए इस पर बड़ा साफ है क कि जी सेवन का जो इन्वाइटी के बैठक है वो तो एक हिसाब से भाइचारा दिखाने के लिए दिखावे के लिए कुछ लोगों को थोड़ा उपर करने के लिए था पर मूल भारत बर्श का जो राजदीती है इस वाक्त अंतराश्टी इस तर पे उसमें कोई इस तरह की परिवर्दन लगता नहीं जी-7 की इस मीटिंग से होने वाला है क्योंकि हम विक्स की मीटिंग में बीह जाते हैं कौट में लेटो भी जाते है और अन्तपराश्टी तर पे जो हमारी एक अलग पहंचान थी वो इस वक्त है कोई कोई हमें इस तरह से नहीं पूछ रहा है कि आप बताइए क्या होने वाले है क्या करना चाहिए वो सिर्फ कर है हमारे साथ आईए या हमारे साथ आईए यह दोनों तरफ की बात है तो अंतराश्ट्य स्थर पे हमारी कोई बनुवरिविलिटी जो पहले से थी वो उस तरह से नहीं है कि हम कह सके दुनिया को कि शान्ति कैसे लानी चाहिए जो हमारा मुख्य एम होना चाहिए कि जंग से सब को नुक्सान हो रहा है हमको भी नुक्सान हो रहा है भारी पैमाने पर नुक्सान हो रहा है और ठिक लूप से देखी सकते हैं कि तेल कदाम कोईले कदाम वहा तो अंतर राष्टियस तर पर जंग बंध करने की जुवरत है जो अगवाई अंतर राष्टियस से भारत बश कर सकता था उस भूमिका को हम अदा नहीं कर रहे हम दोनों तरह जा रहे हैं बात कर रहे हैं तबास सही है कि हम कौड पे जाके एक वक्त लगा था कि अमरीका के सब्सक्राइब को देखते हुए यूक्रेयन में हमारे कोई स्थिति बड़ी स्टेक नहीं है देखते हुए हमने उस रास्ते से कुछ हद तक अलग हटे और इस वक्त यूक्रेयन रुसिया रश्या की बीच में हम उस तरह से कोई एक पाक्षिय तरफ से हम नहीं बोल रहे हैं अमरीका नेटों के साथ हम उसमें नहीं गए और सैंक्शन को हम देख विकार नहीं किया बहुत बड़ी बात है और उसलिए हमारी अभी भी दोनों तरफ से एक कह सकते हैं बातचीत करने की मौका तो है पर शांती के लिए बातचीत हम इस वक्त नहीं कर रहे हैं जो कि एक ब अभी वेस्ट एशिया को लेकर भी वेस्ट एशिया अभी इधर वेस्ट एशिया को लेकर भी जो कौड का मीटिंग होने वाली है जिसमें इसराइल भी शामिल है उसमें भी जा रहे हैं उसको वेस्ट एशिया के कौड कहा जा रहा है आई-टू यू-टू उसके नाम दिया पर देखिएगा Quad भी जो भूबी का अदा कर सकता था वो नहीं किया Quad भी देखिएगा कि पहले लगा के Eastern NATO की शुरूप ले सकता है और US के बाद Australia, Britain और United States मिलके जब शुरू किया अब उसके साथ इस वक जापान भी जापान को भी जोड रहे है New Zealand को भी जोड रहे है पांचो देश नेटो में इन्वाइटीज है इस वाक्त तो यह सब देखते हुए उनको लगता है कि Quad 4 जो इस पी इंदो-पेसिफिक में था वो उनके खास military importance नहीं है और भारतवर्श उससे काफी military चीजों से काफी अपने आपको हटा लिया तो वो एक अच्छी बात है कि उ इस तरह वेस्ट एशिया बे आई-टू यू-टू बे जाएं बातचीत करें पर उसके आगे शायद नहीं जाएंगे क्योंकि Abraham Accords जो वहां चल रहा था उसमें United Arab Emirates भी शामिल है और इस्रेयल शामिल है और भी मुलके शामिल है वहां पर आफरिका से भी एक-दो मुलके शा तो इरान के खिलाफ होगा और उससे हमारी आर्थिक नुकसानी होगा पाइदा नहीं होगा इसलिए पैर तो वहां रख रहें जिसे कौट में भी रख रहे हैं पर वो इस नेटो में पैर इस वक्त रखने के लिए तयाद नहीं है रूस के साथ जंग करने के लिए तयाद न रहा है और हर जगा और हर जगा एक प्यार मनेजमेंट का भी काफी मौका है वो भी काफी दिल्चस्प मीडिया कवरेश के लिए एक इवेंट बन जाता है प्रभीर नैटो की बात हम लगातार कर रहे हैं नैटो ने बहुत बात जो इसपष्ट की है कि वह मिलिटरी एक्सप यह सारा एक्सपेंशन होता हमें दिखाई दे रहा है यह कितना बड़ा खत्रा विश्व शान्ती के लिए रहेगा नेटो का जो है कि ट्रूप्स की बढ़ोती की जो बात करें इंटर्वेंशन बाहर इंटर्वीन करनी के लिए मेरे चान से सबसे एहम चीज जो इस बैठक म है कि नेटो पे साथ उन्होंने जित देशों का आमंत्रण किया नेटो नॉट अट्लांटिक जोग्राफिक रूप में वो नॉट अट्लांटिक यॉरप नॉट अमेरिका के बीच पे था उसको इंटरनाशनलाइज कर रहे हैं औस्ट्रेलिया न्यूजीलेंड इनको बुला है तो साफ है कि नेटों को द्रिष्टी एक अंतरराष्ट्य स्तर पे वर्ल्ड वाइट एक मिलिटरी पैक्ट बनादा तो यह एक परिवर्तन है देखना पड़ेगा इसका असर क्या पड़ता है क्योंकि नेटों का भी अनौन्समेंट शुरू ही हुआ है भी खतम नहीं हु तो यह यह दस देशों से ज्यादा उसकी मिलिटरी बजट है एक देश और रूस तो उस पर दस पर ठाग मी नहीं लेता वो तो बारवा तेरवा स्थान पर है तो उसका अगर देखे तो मिलिटरिली इस वाक्त यह कह सकते हैं कि नेटों देश और उनकी जो एलाइज है उनक तो इस वाक जिस दिशा में जा रहा है लगता है न्यू कोर्ड वार का एक पक्ष साइक दब साफ हो रहा है और नेटों उसमें कॉर्णर स्टोन बनेगा उसका एक नीम बनेगा यह दिखने की दोस्तों यह दो एहम डवलप्मेंट जो ग्लोबल मैप पर हुए हैं अंतराश लगातार युद्ध फैलाने युद्ध का विस्तार करने की तरफ बढ़ रहे हैं और यह निश्चित तौर पर आपके लिए हमारे लिए पूरी दुनिया के लिए अच्छी खबर नहीं है आप से गुजारिश है कि पैनी नजर के साथ दुनिया भर की खबरों को टटोलने क के लिए देखिए लाइक करिए शेर करिए परताल दुनिया भर की न्यूस क्लिक शुक्रिया